हेलो बच्चों, वेलकम बैक। इस वीडियो में हम देखेंगे linear equations. तो ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी अच्छा भी है। इसमें आप लोग काफ़ी कुछ समझ सकते हो कि linear equations होता क्या है, कैसे इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि इसे linear equation क्यों कहते हैं, क्या होता है linear equation. देखो बच्चों, आप लोगों ने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस तो पढ़ा ही है, राइट? आपने इसके पहले एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा होगा। सो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस को लेकर ही आप linear equation समझ सकते हैं। मान लीजिए एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है इस तरह से टू एक्स प्लस वन, ठीक है, ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। आप जानते हैं कि उसमें एक वेरिएबल होता है, ऑलराइट, और इसमें आपने इक्वल टू की साइन लगाई और मान लो आपने यहाँ पे कुछ लिख दिया, यहाँ पे मान लो आपने कुछ यहाँ पे लिखा, थ्री लिखा, ठीक है, तो आपने यहाँ पे एल एच एस में कुछ है और आर एच एस में कुछ है और यहाँ पे ये इक्वल टू की साइन है। ये तो कुछ ऐसा ही है ना कि जब हम कुछ चीज़ों को जब हम लोग बैलेंस करते हैं, ठीक है, दोनों तरफ चीज़ें होती है मान लो, और उसको हम जब बैलेंस करते हैं तो उनको बैलेंस करने के लिए दोनों तरफ सेम होना चाहिए, राइट। जितना इस तरफ वजन है उतना इस तरफ वजन होना चाहिए, तभी तो ये सेम सेम दिखाएगा ना। तो ऐसे ही एल एच एस और इक्वल टू आर एच एस होता है, और एल एच एस में एक तरफ मान लो कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है और दूसरी तरफ भी एक कांस्टेंट नंबर है या फिर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, तो वही होता है एक इक्वेशन। और ये linear equation क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि यहाँ पे जो वेरिएबल की वैल्यू होती है ना, वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर होती है वो होती है वन। किसी भी वेरिएबल की अगर हाईएस्ट पावर वन है, ओके, तो इस तरह के इक्वेशन को बोलेंगे linear equation. अब जरूरी नहीं कि linear equation में सिर्फ एक ही वेरिएबल हो, हो सकता है दूसरे वेरिएबल भी हो, जैसे कि two x plus three y equal to five, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे भी linear equation है क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल की वैल्यू वन है, पावर की वैल्यू यहाँ पे भी वन है। वन हमें लिखने की जरूरत नहीं, दैट इज अंडरस्टूड, राइट। तो दो वेरिएबल भी हो सकते हैं, बट आप लोग क्या पढ़ोगे, आप लोग पढ़ोगे linear equation in one variable. So आपकी इस इक्वेशन में सिर्फ एक ही वेरिएबल होगा, ऑलराइट। तो मान लो ये एक इक्वेशन है, इक्वेशन क्यों? क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू के साइन है, आर एच एस में कुछ है और एल एच एस में कुछ है, एक तरफ कम से कम एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होना चाहिए। So this is a linear equation. ये लीनियर इसलिए है क्योंकि यहाँ पे एक्स की जो पावर है दैट इज वन, अंडरस्टूड है ना, वन है इसलिए। अब अगर मैं इस वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करता हूं ठीक है, मान लो यहाँ पे है ये two x plus one equal to five, so two x equal to ये जो वन है वो इस तरफ जब जाएगा तो फाइव माइनस वन हो जाएगा, दैट इज फोर। तो two x equal to four, so x equal to four by two, that is two. तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या मिली, टू मिली। तो इस तरह से आप एक इक्वेशन में जो वेरिएबल था उसकी आपने वैल्यू फाइंड आउट कर दी, मतलब आपने इस इक्वेशन को सॉल्व कर दिया। This is the solution of equation two x plus one, this is the solution of equation two x plus one equal to five. Okay, solution का मतलब ये होता है कि आपने एक इक्वेशन लिखी है, उस इक्वेशन में जो वेरिएबल है उस वेरिएबल की आपने वैल्यू फाइंड आउट कर दी, मतलब आपने उस इक्वेशन को सॉल्व कर दिया। ऑलराइट, तो बच्चों अब हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसी चैप्टर के, ठीक है। Choose the correct option. The equation for the statement four less than twice a number gives x is what. So देखो पहले यहाँ पे इस, uh, स्टेटमेंट को अच्छे से हमें पढ़ना होगा। Four less than, four less than मतलब फोर आपको कम करना है, less than twice a number, two times a number, but वो नंबर क्या है हमें पता नहीं, तो एक्स कर दिया, gives eight, so gives eight, this is the equation, ठीक है। Four less than twice a number gives eight, जहां पे गिव्स हो ना, गिव्स का मतलब क्या होता है, इक्वल टू के साइन, ठीक है। तो यहाँ पे x हमने लिया है, x के बदले कोई और चीज है यहाँ पे जो दिखा रही है क्या, देखते हैं। तो यहाँ पे two x minus four equal two a minus four equal to eight, this is the solution, this is the equation two a minus four equal to eight, यही है जो सेटिस्फाई करता है इस स्टेटमेंट को, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following statement satisfy the equation this. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है, वन टू थ्री और फोर, कौन सा स्टेटमेंट है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, मतलब कि 45 equal to five x minus three, इसके लिए कौन सा एक स्टेटमेंट है। देखो फाइव और इसका यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, तो यहाँ पे फाइव का और इसका मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। So we can say product of five and something, but ये क्या है, ये जो है वो है सब्ट्रैक्शन, या फिर आप बोल सकते हो डिफरेंस, है ना, difference between x and three, right, difference of x and three आप बोल सकते हैं, राइट, एक्स एंड थ्री। तो ऐसा कहां पे लिखा हुआ है, difference of x and three, ये लिखा हुआ है, राइट। एंड प्रोडक्ट, ये जो मल्टीप्लाई हो रहा है, सो हम लोग कह सकते हैं कि the product of five, the product of, product मतलब क्या, मल्टीप्लिकेशन, प्रोडक्ट किसका हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन किसका हो रहा है, फाइव एंड इसका हो रहा था ना एक्स माइनस थ्री का, इसको कैसे लिखा है, and the difference of, and the difference of x and three is 45 is मतलब इक्वल टू तो यहाँ पे है ना इक्वल टू इज 45 हो गया। सो, हम लोग आंसर कौन सा लेंगे? ये जो सेकंड वाला है उसको टिक करेंगे ठीक है? Second one so your answer is the second statement चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। The root of the equation आपको इस इक्वेशन का रूट फाइंड आउट करना है। So four x plus five equal to three और एक्स प्लस टू इसका आपको रूट फाइंड आउट करना है मतलब आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है सिंपल चलो सॉल्व करते हैं फटाफट। फोर एक्स प्लस फाइव यहाँ पे जो राइट साइड में है थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होगा ना तो क्या होगा? थ्री एक्स फिर थ्री ये टू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा? थ्री टू ज़ा सिक्स अब देखो बच्चों, ये जो थ्री एक्स है, इसको मैं अगर इस तरफ़ लेके आऊँ तो क्या हो जाएगा? Four x minus three x right और ये जो प्लस फाइव है, उसे मैं इस तरफ़ ले जाऊँ तो क्या होगा? माइनस फाइव तो सिक्स तो यहाँ पे रहेगा बट माइनस फाइव आ जाएगा। तो सिक्स माइनस फाइव क्या होगा? वन होगा। और यहाँ पे four x minus three x क्या होगा? एक्स होगा। तो एक्स की वैल्यू मिल गई। एक्स की वैल्यू क्या मिली? वन। और हमारा आंसर जो होगा वो दैट इज़ ऑप्शन वन है ना? ये आंसर है। ये रहा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Neena gave a shopkeeper rupees two hundred तो नीना ने शॉपकीपर को कितने रुपए दिए? टू हंड्रेड रुपीज़ दिए शॉपकीपर को। ठीक है? तीन नोटबुक के लिए, कितने? तीन नोटबुक के लिए उसने दो सौ रुपये दिए। फिर उसके बाद क्या हुआ? शॉपकीपर ने उसको बीस रुपए लौटा दिए, है ना? एंड रिटर्न ट्वेंटी रुपीज़ तो शॉपकीपर ने बीस रुपए लौटा दिए मतलब वो जो तीनों बुक्स थी, वो तीनों बुक्स का प्राइस काट के, तीनों बुक्स का प्राइस लेके उसने लौटा दिए, ठीक है? तो शॉपकीपर ने ट्वेंटी रुपीज़ तो लौटा दिए और यहाँ पे दिया हुआ है if the price of each notebook is x मतलब हर हर नोटबुक का प्राइस कितना है एक्स तो उसने तो तीन नोटबुक खरीदी, है ना? तो तीन नोटबुक का प्राइस कितना होगा? थ्री एक्स होगा। थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी क्यों? क्योंकि ये जो टू हंड्रेड था ना, वो टू हंड्रेड रुपीज़ के अंदर दोनों बातें थी। ये तीनों बुक्स का प्राइस भी था, प्लस ट्वेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा भी थे। इसीलिए दुकानदार ने थ्री एक्स तो ले लिया और ट्वेंटी रुपीज़ वापस कर दिया। तो आप सोचो, ये जो टू हंड्रेड था मतलब तीन बुक्स ली, ठीक है, तीन नोटबुक्स का प्राइस प्लस ट्वेंटी रुपीज़ तभी जाके होता है रुपीज़ टू हंड्रेड राइट तीन नोटबुक का प्राइस तो बच्चों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे लिखा हुआ है, Neena gave a shopkeeper rupees two hundred to buy three notebooks. तो नीना ने दो सौ रुपये दिए, ठीक है, दो सौ रुपये दिए तीन नोटबुक के लिए एक शॉपकीपर को। The shopkeeper gave her three notebooks and returned rupees twenty. तो शॉपकीपर ने उसको तीन नोटबुक तो दे दी, उसके पैसे भी ले लिए और रुपीज ट्वेंटी वापस कर दिए। मतलब नीना ने जो टू हंड्रेड दिए थे ना, वो टू हंड्रेड में क्या क्या था? वो टू हंड्रेड के अंदर ये तीनों नोटबुक का प्राइस भी था, प्लस ये ट्वेंटी रुपीज एक्स्ट्रा भी था। If the price of each notebook is rupees x, अगर मान लो हर नोटबुक का प्राइस है रुपीज एक्स, ठीक है, तो तीनों नोटबुक का प्राइस कितना हुआ? थ्री एक्स हुआ ना, ठीक है, तो थ्री एक्स भी था और ये ट्वेंटी भी था, तब जाके रुपीज टू हंड्रेड होता है। Then the correct equation for this situation. देखो ऐसे में क्या होता है, ये जो टू हंड्रेड है ना, ये टू हंड्रेड रुपीज, इसके अंदर तीनों नोटबुक्स का भी प्राइस है और रुपीज ट्वेंटी भी एक्स्ट्रा थे। ये रुपीज ट्वेंटी एक्स्ट्रा थे, इसीलिए तो दुकानदार ने वापस कर दिए। तो ये एक इक्वेशन बनती है, इसके हिसाब से यहाँ पे देखो कहाँ पे कोई इक्वेशन है, यहाँ पे three x plus twenty equal to two hundred, ये रही equation, right. So your answer is this first one, three x plus twenty equal to two hundred. Next question देखते हैं, the root of the equation a upon forty five equal to seven upon fifteen is. तो हमें इसका रूट फाइंड आउट करना है, मतलब कि हमें यहाँ पे ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है बच्चों। So a upon forty five equal to seven upon fifteen, तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या होगी वो हमें फाइंड आउट करनी है बच्चों। तो देखो यहाँ पे ये एक रेशियो है और ये दूसरा रेशियो है, दोनों इक्विवेलेंट रेशियो है। सो हम लोग ऐसा कर सकते हैं ना बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। ये 15 इसके साथ जाएगा, 45 इसके साथ जाएगा, तो 15 a equal to 45 into seven. What will be 45 into seven? See, seven five ज़ा thirty five, five carry three, seven four ज़ा twenty eight, twenty eight plus three, so that will be thirty one. और यहाँ पे होगा 15 इंटू ए, और हमें ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो यहाँ पे 15 इसके साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे आएगा तो वो डिवाइड होगा बच्चों, तो यहाँ पे इस तरह से डिवाइड होगा, सिंपल। अब देखो ए की वैल्यू आपको मिलेगी जब आप 315 को डिवाइड करोगे 15 से। सो यहाँ पे कर देते हैं ना साइड में, इस तरह से आपको साइड में कर ही देना चाहिए ताकि आपके टीचर को पता चल जाए कि हाँ बच्चे ने ये यहाँ पे ट्राई किया है तब जाके इसका आंसर आया, राइट। सो 15 टू ज़ा होगा यहाँ पे 30, 1 बचेगा, ये 5 नीचे उतरेगा, फिर 15 वन ज़ा 15 हो गया, तो आपका आंसर क्या आ गया 21। So 21 is the value of a, या फिर आप बोल सकते हो the root of this equation, root of the equation is is a equal to twenty one. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे भी हमें सॉल्व करना है, सॉल्व फॉर एक्स। यहाँ पे आपको x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है बच्चों। सो यहाँ पे दिया हुआ है two x upon seven minus six equal to four. So सबसे पहले क्या करोगे, ये जो माइनस सिक्स है उसे इस तरफ लेके जाते हैं, right. So two x upon seven यहाँ पे इक्वल टू के साइन, ये माइनस सिक्स अब इस तरफ गया तो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे होगा four plus six, so that will be ten. So two x upon seven equal to ten. So two x equal to, ये जो सेवन यहाँ पे डिवाइड हो रहा है ना, इस तरफ जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा टेन के साथ, तो ten into seven that will be seventy. So two x equal to seventy, which means x equal to seventy upon two. ये जो टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे जाएगा तो डिवाइड होगा। So x equal to seventy upon two is the answer. So यहाँ पे सेवेंटी अपॉन टू क्या होगा, <laughs> एक स्टेप तो बाकी रह गया सॉल्व करना। सेवेंटी अपॉन टू जो होगा वो होगा thirty five. Okay, so this will be our final answer. Thirty five कहाँ पे है, ये रहा फर्स्ट। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो कलरफुल स्लाइड्स इसलिए रखी है ताकि बैकग्राउंड चेंज होता रहे, हमें थोड़ा ठीक भी लगता रहे, क्योंकि एक ही जैसा बैकग्राउंड हो तो मजा नहीं आता। Let's see now, the number of girls present in a class is seven more than the number of boys. देखो बॉयज हमें नहीं पता कितने हैं, ठीक है, बट जो गर्ल्स है ना, गर्ल्स वो बॉयज से सात ज्यादा है। देखो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में जो भी फिजिकल क्वांटिटी छोटी हो उसको आप एक्स सपोज करो, क्योंकि ये छोटा है, बॉयज एक्स हैं तो गर्ल्स कितनी होंगी, एक्स प्लस सेवन होंगी, ठीक है। ये है गर्ल्स और ये boys. If the total number of students present in the class is forty seven, मतलब आप गर्ल्स और बॉयज को प्लस करते हो तो आंसर फोर्टी सेवन आता है। देखो तो गर्ल्स कितनी है, एक्स प्लस सेवन, और बॉयज कितने हैं, एक्स, तो इनको प्लस किया, आंसर कितना है, फोर्टी सेवन आता है। तो आपको फाइंड आउट करना है कि नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है, मतलब आपको ये वाली वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ओके, ये वाली। कई बच्चे एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी फिर बस खत्म, नहीं, आपको गर्ल्स के बारे में पूछा है कि गर्ल्स कितनी है, तो एक्स प्लस सेवन की वैल्यू क्या होगी वो फाइंड आउट करना। अब देखो बच्चों, यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करें तो x और ये x कितना होगा, ये होगा टू एक्स फिर plus seven equal to forty seven.
सो टू एक्स कितना होगा? ये जो प्लस सेवन है ना, प्लस सेवन इस तरफ जाएगा तो क्या होगा? माइनस सेवन हो जाएगा ना बच्चों। सो ये हो जाएगा forty. So two x equal to forty, therefore x equal to, यहाँ पे टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, जब राइट साइड आएगा तो डिवाइड होगा, फोर्टी के साथ divide by two, so how much it will be? Two into twenty, right. So आपका x कितना आया? x आया आपका ट्वेंटी। और आपको पूछा क्या था कि गर्ल्स कितनी है, मतलब कि x प्लस सेवन वो कितना होता है। अगर x है ट्वेंटी तो x प्लस सेवन कितना होगा? ट्वेंटी सेवन होगा। So this will be your answer, ठीक है, this will be your answer. So fourth one, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Write linear equation for the following statements. अब आपको यहाँ पे ना स्टेटमेंट पढ़ने के बाद उसका एक इक्वेशन बनाना है। Suhan and Saharsh have fifteen pens together. तो सुहान के पास जितनी पेन है और सहर्ष के पास जितनी पेन है उनको अगर प्लस किया जाए तो आंसर फिफ्टीन आता है, ठीक है। Suhash sorry Saharsh alone has nine pens. Saharsh के पास कितनी पेन है? नाइन पेन है। और सुहान के पास कितनी है हमें नहीं पता। तो मान लो x plus nine equal to fifteen, ये इक्वेशन बन गई ना, क्योंकि सहर्ष के पास कितनी है? नाइन है, तो सुहान के पास कितनी है हमें नहीं पता। तो x plus nine equal to fifteen, this is the equation. चलो next, Sujata is seven years older than Sanjay. Sujata Sanjay से सात साल बड़ी है, तो संजय छोटा हुआ, राइट, संजय छोटा होगा और सुजाता बड़ी है। कितनी बड़ी है वो? सात साल बड़ी है। तो हमने पहले डिस्कस किया था ना कि जो भी छोटा होता है उसी को आप x सपोज करते हो और दूसरा वाला बड़ा है, तो ये कितना बड़ा है? X प्लस सेवन, सात साल बड़ा है ना ये। सुजाता सात साल बड़ी है संजय से, तो अगर संजय x है तो सुजाता कितनी होगी? X plus seven. The sum of their ages is thirty one. Sum मतलब क्या बेटा? सम मतलब के एडिशन। तो अगर आप सुजाता की एज को प्लस करते हो संजय की एज से तो आंसर आना चाहिए थर्टी वन, ठीक है। तो ये है पूरा इक्वेशन, ठीक है, ये हो गया आपका इक्वेशन स्टेटमेंट। ऑलराइट, बाद में आप x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो इस, इस इक्वेशन को सॉल्व करके, और फिर बाद में आप देख सकते हो कि हाँ भाई संजय की एज कितनी थी और सुजाता की एज कितनी थी। बट हमें सिर्फ इतना पूछा है कि स्टेटमेंट दिया है, आपको उसका इक्वेशन बनाना है, दैट्स इट। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। If a number is divided by five and then decreased by seven, we get thirteen.
ये कैसा? कोई नंबर है मान लो, सपोज ये नंबर है, इसको आपने डिवाइड बाय फाइव किया और फिर डिक्रीज किया, यहाँ पे जो वैल्यू आती है उसको आपने डिक्रीज किया सेवन से, मतलब सेवन निकाल दिया उसमें से, तो आपको मिलता है थर्टीन। ये हो गया ना वो। If a number is divided by five, ठीक है, and then decreased by seven, मतलब उसमें से आपने सेवन निकाल दिया तो आपको मिलता है thirteen. So this is the equation. Okay, चलो देखते हैं next. 150 less than 8 times, 150 less than 150 less than 8 times a number, ये हो गया। 8 टाइम्स एक नंबर है, उसमें से आप 150 कम कर रहे हो, इज, इज मतलब इक्वल टू 74। तो फिर से पढ़ो, देखो 150 less than 8 times a number, ये टाइम्स मतलब क्या पता है ना आपको, टाइम्स मतलब मल्टीप्लाई, 8 into x minus 150 equal to 74, this is the answer. ठीक है, इस तरह से हम लोग इक्वेशन बनाते हैं बच्चों। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में और linear equation में स्टेटमेंट पढ़ने के बाद इक्वेशन बनाना वही सबसे इंपॉर्टेंट है। मान लो कि 90% आपका काम इसी में हो जाता है, उसके बाद तो बस खाली x की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, या फिर कोई भी वेरिएबल होता है ना तो उस वेरिएबल की आप वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे आराम से। बट स्टेटमेंट पढ़ने के बाद इक्वेशन बनाना वही सबसे इंपॉर्टेंट है। चलो देखते हैं last question, solve the following equations. यहाँ पे हम इन सभी इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे एक एक करके, ठीक है। तो अभी तक आप लोगों ने काफी प्रैक्टिस की होगी, उससे आपको पता चल जाएगा कि हाँ इक्वेशन सॉल्व कैसे करेंगे। जैसे ये फर्स्ट वाली इक्वेशन है बहुत ईजी है, x minus twelve equal to four. तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप जो भी मेथड यूज करें, trial and error method use ना करें, वो सबसे, वो उतनी अच्छी नहीं है। बट हाँ, ट्रांसपोजिशन वाली मेथड यूज करें, बैलेंसिंग वाली मेथड यूज करें। मैं कहूँगा ट्रांसपोजिंग से अच्छा है बैलेंसिंग वाली मेथड, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं दोनों तरफ अगर मैं प्लस ट्वेल्व करता हूँ, प्लस ट्वेल्व, ठीक है, so we are adding twelve on both sides, adding twelve on both sides. मैंने ऐसा क्यों किया कि ट्वेल्व को ऐड किया, देखो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व था, तो माइनस ट्वेल्व को हटाने के लिए मुझे प्लस ट्वेल्व करना पड़ेगा, राइट। तो जो लेफ्ट हैंड साइड में किया वही राइट हैंड साइड में करना होता है। अब यहाँ पे माइनस ट्वेल्व है और ये प्लस ट्वेल्व, इनको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे x बचेगा और राइट साइड में क्या बचेगा बच्चों, four plus twelve that is sixteen. मिल गया answer, x equal to sixteen, ठीक है। तो फर्स्ट वाला तो सॉल्व हो गया, अब सेकंड सॉल्व करेंगे, 42 plus x equal to 58। Next page पे, नेक्स्ट स्लाइड पे, 42 plus x equal to 58।
अब देखो, यहाँ पे 42 इसके साथ प्लस हो रहा है मतलब एडिशन हो रहा है इसका। तो हमें 42 हटाना है, तभी जाके आपको x की वैल्यू मिलेगी ना। तो आपको 42 हटाना है तो उसका उल्टा करो। 42 प्लस है यहाँ पे तो 42 माइनस कर दो। कैसे? देखो, यहाँ पे माइनस फोर्टी टू किया और राइट साइड भी आपको वही करना होगा, माइनस फोर्टी टू। ठीक है तो ये 42 और ये माइनस फोर्टी टू कट गया, क्या बचा? X equal to fifty eight minus forty two. तो 58 माइनस फोर्टी टू क्या होगा? 8 minus two six, five minus four one. So x की वैल्यू कितनी आई बच्चों? X की वैल्यू आई 16। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, C x minus six equal to one. अरे यार ये तो यहाँ मैं यहीं पे सॉल्व कर सकता हूँ ना। X minus six equal to one है, आपको ये माइनस सिक्स को हटाना है तो आप क्या करोगे, आप प्लस सिक्स कर दो इस तरफ, यहाँ पे भी आपको फिर प्लस सिक्स करना पड़ेगा। सो आप लिख सकते हो ब्रैकेट में adding, adding six on both sides, ठीक है, adding six, adding six on both sides. तो यहाँ पे ये माइनस सिक्स और ये प्लस सिक्स कैंसिल हो जाएगा ना, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचेगा, लेफ्ट हैंड साइड में सिर्फ x बचेगा और राइट हैंड साइड में वन प्लस सिक्स मतलब के seven. So x equal to seven, this is the answer for C, ये सी वाला, ठीक है, ओके। अब डी जो है उसको मैं नेक्स्ट स्लाइड पे करूंगा, अगली स्लाइड पे, एकदम ब्लैंक स्लाइड पे, क्योंकि उसको करने में थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ेगा। सिक्स एक्स माइनस वन क्या लिखा है डी में, six x minus one equal to what is it, twenty four, equal to twenty four है बच्चों। सो पहले आप इसको मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, सिक्स इंटू एक्स क्या होगा, six x, six into minus one, six into minus one minus six बेटा, six into one six but minus six equal to twenty four. अब यहाँ पे ये जो माइनस सिक्स है इसको हटाना पड़ेगा पहले, तो आप क्या करोगे, adding six on both sides. देखो आप क्या लिखोगे, सिक्स एक्स माइनस सिक्स और यहाँ पे ट्वेंटी फोर है, तो यहाँ पे प्लस सिक्स, यहाँ पे भी प्लस सिक्स, ब्रैकेट में क्या लिखोगे, adding six on both sides, adding six on both sides. <clears throat> इतना आपको आ ही गया होगा। तो देखो ये माइनस सिक्स और ये प्लस सिक्स कैंसिल हो जाएगा, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचेगा, सिक्स एक्स बचेगा, और राइट हैंड साइड में क्या बचेगा, twenty four plus six that is thirty. अब देखो बच्चों, सिक्स के साथ ये एक्स जो है वो जो ये सिक्स है वो x के साथ क्या हो रहा है? मल्टीप्लाई हो रहा है। उसको हमें अगर हटाना है तो डिवाइड करना पड़ेगा ना। तो मैं डिवाइड करूँगा यहाँ पे सिक्स से, इधर भी सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा। सो यहाँ पे लिखेंगे dividing by six on both sides, dividing by six on both sides, ठीक है। अगर सिक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था तो उसको हटाना है तो हमें मल्टीप्लाई का उल्टा डिवाइड करना पड़ेगा। देखो जहाँ पे माइनस होता है, माइनस का उल्टा क्या करना पड़ता है? प्लस करना पड़ता है। मल्टीप्लाई है तो डिवाइड, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई, ऐसे ही। अब देखो यहाँ पे ये सिक्स और ये सिक्स कैंसिल हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में x बचेगा और राइट हैंड साइड में क्या बचेगा? सिक्स, ऊपर क्या है? थर्टी है, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, कितना बचा? X इक्वल टू फाइव हुआ ना। So this is the answer, x equal to five. Let us see last question of this video बच्चों, three x minus three equal to, sorry three x minus three minus four. So three x minus three minus four equal to two, ठीक है। हमें इसको सॉल्व करना है। पहले हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे <clears throat> सॉल्व करना चाहते हैं अगर, तो देखो दोनों तरफ से कर सकते हो। ये जो माइनस फोर है ना, माइनस फोर को अगर हटाना है तो उसका उल्टा करना पड़ेगा। माइनस फोर का उल्टा क्या होता है? प्लस फोर। तो दोनों तरफ क्या करना पड़ेगा? प्लस फोर प्लस फोर। आप क्या लिखोगे यहाँ पे? Adding four on both sides, adding four on both sides, ठीक है, इस तरह से लिख दिया। अब यहाँ पे ये माइनस फोर और प्लस फोर तो गया कैंसिल, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचेगा? Three x minus three equal to two plus four क्या हुआ? सिक्स हो गया। अब बच्चों देखो यहाँ पे ये जो थ्री है वो इस पूरे ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, राइट। उसे अगर मुझे हटाना है तो मैं क्या करूंगा? डिवाइड बाय थ्री करूंगा। तो मैं यहाँ पे अब क्या करूंगा, एल एच एस में मुझे ये थ्री हटाना है तो मैं डिवाइड बाय थ्री करूंगा, तो राइट हैंड साइड में मुझे वही करना पड़ेगा। सो मैं ब्रैकेट में क्या लिखूंगा? Dividing by three on both sides, dividing by three on both sides, ठीक है, ये हम लिख देंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, ये थ्री और ये थ्री गया cancel, x minus three equal to, देखो सिक्स डिवाइड बाय थ्री क्या होगा बच्चों, थ्री टू ज़ा सिक्स, यहाँ पे क्या आएगा आंसर, टू आएगा। So x minus three equal to two है। अब आप सोचो यहाँ पे माइनस थ्री है, इसे हटाना है हमें, तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, अगर माइनस थ्री है उसको हटाना है तो प्लस थ्री करो, जो लेफ्ट हैंड साइड में किया वही राइट हैंड साइड में करो। ओके, तो ये क्या होगा, ये माइनस थ्री और ये प्लस थ्री कैंसिल हो जाएगा, बचेगा लेफ्ट हैंड साइड में सिर्फ x equal to two plus three क्या है, फाइव।
ये जो है ना two plus three so x की वैल्यू हमें मिल गई। What is x? X equal to five. Done. So बच्चों, यहाँ तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में, अपने क्लासमेट्स में इसको शेयर कर सकते हैं। और अगर पर्सनली अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी डाउट क्लियरिंग सेशन हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आ, मेरा व्हाट्सएप नंबर ये है, ठीक है। तो इस व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट करके अपने डाउट्स सॉल्व करा सकते हैं। ओके, मेरे पास टाइम होगा तो मैं तुरंत ही आपके मैसेज का रिप्लाई करूंगा और आपके डाउट सॉल्व करने का ट्राई करूंगा। थैंक यू सो मच बच्चों, God bless you all, bye bye.